हेलो दोस्तों, welcome to PW OnlyIAS। देखिए, यूपीएससी के द्वारा जो 28 मई 2023 को प्रीलिम्स का एग्जाम कंडक्ट करवाया गया था, उसका रिजल्ट हमारे सामने आ चुका है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इसमें देखो क्वालिफाई किया है एंड बहुत सारे ऐसे भी एस्पिरेंट्स रहे हैं जो क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं। तो दोनों एस्पिरेंट्स जो इस बार मेंस लिखेंगे या फिर जो अगले साल की तैयारी करेंगे, उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट मैसेज है इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर। तो मेक श्योर इस वीडियो को आप अच्छे से देखिए। देखो, अगर आप यूपीएससी की वेबसाइट पर जाएंगे तो डेफिनेटली वहां पर जाके इस पीडीएफ के अंदर अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। साथ में ही हमारी टीम ने टेलीग्राम चैनल के ऊपर इसका लिंक डाल रखा है, तो वहां पर भी आप पीडीएफ जाके एक्सेस कर सकते हैं। अब इस तरह से देखो, लिस्ट तो यूपीएससी ने प्रोवाइड करी ही है कि कौन-कौन से रोल नंबर सिलेक्टेड हुए हैं। इसके साथ में आपको नेम वाइज लिस्ट भी यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। टेलीग्राम चैनल हमारा जो है ना OnlyIAsnothingelse का, वहाँ पर आपको ये पूरी की पूरी पीडीएफ भी देखने को मिल जाएगी एंड नेम वाइज लिस्ट भी वहाँ पे है। अगर देखें इस बार के टोटल कितने लोग सिलेक्ट हुए हैं, तो लगभग 14,624 के आसपास स्टूडेंट्स का मेंस हैं जो लिखेंगे, राइट। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर ये नंबर बढ़ गया है क्या पिछले साल से? देखो, पिछले सालों के अंदर आप नोटिस करो कि कुछ टाइम बीच में ऐसा था जब सीट्स काफ़ी कम थी, पर अब जो हमारे पास फाइनल सीट्स हैं वो धीरे-धीरे थोड़ी इंक्रीज हुई हैं एंड उस हिसाब से जो लोग इस बार मेंस लिखेंगे उनका नंबर भी कंपेरेटिवली हमें ज़्यादा देखने को मिल रहा है। तो पहली बात, जो लोग मेंस नहीं लिख पाए, किसी कारण उनका प्रीलिम्स क्लियर नहीं हुआ, तो डेफिनेटली देखो आप सभी को क्या करना है, आप सभी को भी अभी मेंस की ही तैयारी करनी है। रीज़न क्या है? रीज़न इसके पीछे का ये है कि देखो अभी आपका जो नेक्स्ट प्रीलिम्स होगा वो एक साल दूर है। अब ऐसे टाइम को अब आप कैसे यूटिलाइज करेंगे? अच्छी बात ये होगी कि कभी ना कभी जैसे let's say अगले साल आपका प्रीलिम्स क्लियर होता है, फिर तीन महीने के अंदर आपको मेंस करना पड़ेगा उसकी तैयारी। तो अभी सबसे बढ़िया टाइम है कि आप अपने मेंस के ऊपर फोकस कीजिए। आप भी इस तरह से तैयारी कीजिए कि जैसे लेट्स से आप भी मेंस का एग्जाम लिख रहे हो, उससे क्या होगा, आपकी मेंस की तैयारी अच्छी हो जाएगी। अब जब नेक्स्ट ईयर आप अपना मेंस दोगे तो डेफिनेटली आप उसमें अच्छे से क्रैक कर लोगे। ऑन द अदर हैंड, जिन लोगों का मेंस है इस बार, ठीक है, जिन्होंने इस लिस्ट में उनका नाम है, तो डेफिनेटली आपके पास लगभग तीन महीने हैं। तो तीन महीने को बहुत अच्छे से यूटिलाइज करना है, एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। रीजन बीइंग कि अच्छी खासी सीट्स हैं इस बार एंड साथ में साथ आपके पास एक बढ़िया मौका है इस एग्जाम को अच्छे से क्लियर करने का। तो मेक श्योर अगले तीन महीनों को अच्छे से यूटिलाइज कीजिए, ठीक है। एंड बिल्कुल भी डरना नहीं है, ये नहीं सोचना कि बहुत सिलेबस है, हमारी टीम बिल्कुल आपके साथ है। तो मेक श्योर आप इन तीन महीनों का अच्छे से यूज़ कीजिए। साथ में ही देखो यूपीएससी ने बोला है कि जो डैफ है ना, अब जो लोग जिन्होंने प्रीलिम्स क्लियर किया है तो उनको डैफ वन फिल करना पड़ेगा। उसके रिगार्डिंग भी डेट्स यूपीएससी बता देगा कि कब से कब तक डेट्स के अंदर आपको फिल करना होगा। अगर डेफिनेटली आपके कुछ डाउट्स आते हैं तो यूपीएससी को भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हमारी टीम को भी इनफैक्ट आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो, जो कि नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका हमारी टीम का नंबर भी आपको प्रोवाइड किया है। इसके साथ में ही देखो जो लोग इस बार मेंस लिखेंगे डेफिनेटली उनके लिए एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि हमारी टीम एक तरह से बिल्कुल फ्री आंसर्स आपको इवेल्युएट करके देगी। तो टेंथ और ट्वेल्थ तो देखो आज ही थी, ठीक है, ये दो दिन तो चलो हो गए, बट उसके अलावा थर्टीन, फोर्टीन और फिफ्टींथ यहाँ पर आप लोग में से जो भी दिल्ली में है ना, मैं उनको बोलूँगा कि आप लोग ना एक बार हमारा जो ओ आर एन के अंदर जो गोल चक्कर के पास में ये पूरा एड्रेस यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पर आइए, ठीक है। एक घंटे के अंदर आपको सात क्वेश्चन लिखने होंगे, उनको लिखिए, वहीं पर क्लासरूम्स के अंदर ही आपके साथ डिस्कशन होगा, उनका एवेल्युएशन होगा, तो आपको ना अपनी गलतियां पता लगेंगी कि सर मैं गलती कर कहाँ रहा हूँ, क्योंकि देखो आंसर राइटिंग नहीं करोगे तो मेंस लिखना, मतलब मेंस को क्लियर करना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। तो मेक श्योर कि आप इस गोल्डन अपॉर्चुनिटी का अच्छे से एडवांटेज लीजिए। जो लोग कहीं ना कहीं ऑनलाइन में लिखना चाहते हैं वो भी डेफिनेटली इसको वेल कर सकते हैं हमारी वेबसाइट पे जाके P W only S dot com, और ये रहा हमारा कॉन्टैक्ट नंबर इन केस आपको कुछ भी डाउट्स आते हैं। इसके साथ में ही कुछ लोगों को दिक्कत आती है कि सर कंटेंट कहाँ से पढ़ना है, क्योंकि मेंस में ना थोड़ा वैल्यू एडिशंस की रिक्वायरमेंट रहती है। तो हमारी टीम की तरफ से टेलीग्राम चैनल के ऊपर, ठीक है, ये डेफिनेटली प्रहार रीडिफाइंड 3.2 आपको मिल जाएगी, बाकी मार्केट से भी आप यहाँ पे इसको ले सकते हो। तो ये जो प्रहार है ना, ये बुकलेट्स इस तरह से डिज़ाइन करी गई हैं कि आपकी मेंस की सारी नीड्स को फुलफिल करती हैं। जैसे लेट्स से अगर आप इंडियन पॉलिटी की बात करो तो यहाँ पर कौन से केसेस कैसे मेंशन करने हैं, क्या ट्रिब्यूनल्स, लेट्स से अगर ट्रिब्यूनल की बात करें तो ट्रिब्यूनल के रिगार्डिंग क्या क्या पॉइंट्स हो सकते हैं। तो बहुत ही क्विक रिवीजन यहाँ पे हो जाएगी और एक तरह से इनको बहुत ही अच्छे तरीके से हमारी टीम ने यहाँ पे डिज़ाइन किया है। तो मेक श्योर आप इसको अच्छे से यूटिलाइज कीजिए। साथ में कुछ और भी इनिशिएटिव्स हैं, जैसे मार्क्स बूस्टर सीरीज, एथिक्स के कीवर्ड्स, उनकी एग्जाम्पल, उनके साथ अच्छी कोट्स, इंपॉर्टेंट जजमेंट्स हो गया, इंपॉर्टेंट जुडिशियल डॉक्ट्रिन्स, यूपीएससी जैसे कई बार पूछता है ना, कलरेबल लेजिस्लेशन के बारे में पूछा था आई थिंक 2019 में, तो ऐसे क्वेश्चन यहाँ से आप अच्छे से टैकल कर सकते हो। इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स, इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, नीति आयोग की बेस्ट प्रैक्टिस कई बार कोट करनी पड़ती हैं, तो इस तरह के मार्क्स बूस्टर सीरीज हमारी काफ़ी आपको इसमें भी हेल्प मिलेगी आपके मेंस एग्जाम के अंदर। साथ में ही daily one minute read series तो है ही है, जो आप लोग डेफिनेटली फॉलो कर ही रहे होंगे, जो आपको कुछ अच्छे आर्टिकल्स को कवर करने में आपकी हेल्प कर देती है। लास्टली देखो एक होता है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। टॉपर्स की अगर आप कभी बात सुनोगे तो एक चीज़ जो सब में कॉमन देखने को मिलती है कि उन्होंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बहुत अच्छे से किए। अभी इसी रिक्वायरमेंट को हमारी टीम ने समझा है एंड उस वजह से क्या किया है, आपके जो भी GS paper one, paper two, paper three, paper four, ठीक है, इंक्लूडिंग द एथिक्स पेपर, इनके ना कैसे आंसर्स आपको लिखने चाहिए, इनकी प्रॉपर बुकलेट्स डिजाइन करी हैं। तो यहाँ पर होगा क्या, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पिछले सात आठ साल में जितने भी आए हैं उनके आपको एक मॉडल आंसर्स टाइप्स चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। तो वहाँ से आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अपने खुद अपने एंड पे अटेम्प्ट भी कर सकते हो, उनके आंसर्स कैसे लिखने चाहिए थे, क्या क्या वैल्यू एडिशन करनी चाहिए थी, ये सारी चीज़ें आपको इन पेपर्स के अंदर देखने को मिल जाएंगी। तो इन बुकलेट्स को भी आप अच्छे से यूज़ कीजिए, इनमें डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। इसके साथ में कुछ ऐसे एस्पिरेंट्स भी हैं जिनको थोड़ी हैंड होल्डिंग की रिक्वायरमेंट होती है कि सर हम प्रॉपर चाहते हैं कि पूरा हमारा सिलेबस कंप्लीट हो जाए through daily test and discussion, तो वो चीज़ यहाँ पर सिक्सटी डेज मेन स्प्रिंट 2023 के अंदर कवर्ड हो जाएगी आपकी अच्छे से। यहाँ पर होगा क्या ना, डेली बेसिस के ऊपर आप साथ साथ क्वेश्चन लिखोगे, उनका प्रॉपर इवेल्युएशन होता रहेगा। इस तरह से अगले दो महीने को आप यूटिलाइज कर सकते हो, आपके सारे टॉपिक्स कवर हो जाएंगे। लेट्स से पंद्रह दिनों के अंदर आपने जी एस वन कर लिया, पंद्रह दिन जी एस टू, इस तरह से साठ दिनों के अंदर आपके चारों जी एस पेपर्स और साथ में आपका एस ए भी कवर हो जाएगा, ठीक है। तो एक प्रॉपर शेड्यूल रहेगा यहाँ पे, ठीक है, लाइव एवेल्युएशन हो जाएगी आपके फुल लेंथ टेस्ट की।
प्रहार की आपको हार्ड कॉपीज़ हो गया और मेंटरशिप तो है ही है जो आपको हर कदम पर आपके साथ है, हर कोई भी दिक्कत आती है उसको रिजॉल्व करने के अंदर। तो डेफिनेटली आप हमारी वेबसाइट पर जाके इसके अंदर इनरोल कर सकते हैं। कुछ भी इनकेस आपको कोई भी डाउट्स है ना तो आप हमें इन नंबर्स पे भी रीच आउट किया जा सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो टेलीग्राम का मैं बता दूं, देखो एक तो हमारा मेन चैनल है OnlyIASnothingelse, यहाँ पर भी आपको बहुत सारा कंटेंट मिल जाएगा। साथ में ही ना एक थोड़ा पीडीएफ शेयर करने के लिए एक नया टेलीग्राम भी है हमारा, PW OnlyIAS official, हमारे OnlyIASnothingelse पे ही आपको इसका लिंक भी मिल जाएगा। तो मेक श्योर आप इस टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए। जो मैं बता रहा था ना प्रहार की बुकलेट्स, वो आपको यहाँ पर PW OnlyIAS official वाले टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। तो मेक श्योर आप इसको भी अच्छे से यूटिलाइज कीजिए। एंड आई होप कि देखो आपको जिन्होंने प्रीलिम्स क्लियर किया है उनके पास एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, इसको यूटिलाइज कीजिए। और जिनका नहीं हुआ प्रीलिम्स, आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, ठीक है ना। अपनी तैयारी में अपनी खामियां ढूंढिए कि कहाँ पे मुझे और बेहतर करना है। I understand UPSC का इस बार पेपर टफ था, सी सेट भी थोड़ा टफ आया था, पर हमें भी अपनी तैयारी को और भी सुदृढ़ करना है ताकि कोई भी यूपीएससी हमारे ऊपर बाउंसर फेंके, हम उसको टैकल करने के लिए अच्छे से रेडी रह पाएँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये था आज का डिस्कशन। आई होप आपको चीज़ें समझ आई होंगी, आपने अपने रिजल्ट को चेक किया होगा एंड ये भी सोचा होगा कि आने वाले टाइम्स के अंदर आप कैसे टाइम को अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हैं जो आपकी प्रिपरेशन को बहुत ही इफेक्टिव कर पाए। ठीक है friends, thank you so much for the discussion.